हेलो गाइज चलो हमारा निक्स पेटें चैलेंच स्टेट करते हैं जिसमें में ये ट्र diff को प्यूंऽ प्री ανα है और इस ट्राइंगल में स्टार की जगे आपको देखेंगे कि यहां पर आपको numbers प्रिंट करने हैं, ठीक है, तो चलो देखते हैं, row wise इसको कैसे logic क्या बना सकते हैं, okay, four rows है, अब each column wise हमें values चाहिए और उनको कैसे calculate किया जाएगा, जैसे R1 है, तो C1 से अगर मैं start करती हूँ, तो C equal to equal to R के लिए, मुझे एक, जो भी एक number है, first row का वो मिल जाएगा, तो यह condition satisfy हो रही है, उसके बाद C equal to 1,2 अगर मैं करती हूँ, तो मुझे दो numbers मिल रहे हैं, तो C less than equal to R, again C equal to 1,2,3, C less than equal to R रखती हूँ, तो R equal to 3 तक मेरे चल रहे हैं, 1,2,3,4, C less than equal to R, similarly अगर यहाँ पे भी आप less than equal to 2 रखते हो, तो equal to, के condition के लिए, one number अपको यहाँ पे मिल जाएगा, first row में, ठीक है, तो आपके पास condition मिल चुकी है, जो है, C equal to 1 से start करो, C less than equal to R रखो, और C को plus plus करो, बस question यहाँ पे सिर्फ एक है, जो हमें समझ में नहीं आ रहा है, यहाँ पे कि जो numbers है, row wise हमको numbers को change करना है, और column wise same रखना है, ओके, तो simple है, यहाँ पे अब देख सकते हैं, row 1 में 1 ही print हुआ है, row 2 में सिर्फ 2 ही print हुआ है, row 3 में 3 ही print हुआ है, और row 4 में 4 ही print हुआ है, तो simply आपको करना क्या है यहाँ पे, तो यहाँ आपको बस एक ही काम करना है, जैसे आप हमारा for loop देखते है, for r equal to 1, r less than equal to 4, r plus plus है, ओके, and next जो for loop है हमारा, वो है c equal to 1, c less than equal to r, c plus plus, ओके, और यहाँ print क्या होगा, तो यहाँ print होगा row number, ओके, percent d आएगा, row number print करना है, तो obviously आपको क्या print करना है, r की value print करनी है, ओके, तो यहाँ r की value print करो, और बाहर आने के बाद, each new row के लिए आपको क्या करना है, new line करना है, तो बाहर आके printf new line, ठीक है, तो यहाँ हमने अपना ये वाला pattern complete कर लिया है, अगले pattern challenge के video का notification आने के लिए, जल्दी से subscribe कर लीजिए, आपको मेरा solution अगर पसंद आता है, तो इसे like भी कर देना, और जादा से जादा लोगों तक पहुचने के लिए, इस challenge में उनको involve करने के लिए, आप share करना, मत भूलना, So thank you guys for watching this video, enjoy coding, keep coding.